असलाम उलेकुम स्टुडेंट्स हमारा आज का टॉपिक है पहला नूकलियस 1831 में रॉबर्ट प्राउन नान के एक साइटिस्ट थे जिन्होंने सबसे पहले नूकलियस की प्रेजन्स को डिसकाबर किया सेल के अंदर और बताया कि एक क्रॉमिनेंट सी बॉल्डी है जो कि सेल के सेंटर में नजर आती है और इसको साइटोप्राजम के कंपेरेजन में थोड़ा सा डारकर सी अपीरेंसिस की बताई और उसके बाद आजसे इस ता मालूम हुआ कि DNA माटीरियल और जो जिन्हाटिक माटीरियल है वो किसी भी शकल में हो वो नूकलियस के अंदर होता है अनिमल सेल्स के अंदर ये सेंटर में बिल्कुल होता है और प्लांट्स के केसमें ये पैरिफरी यानि साइड की तरफ होत कि बाद एक जाद की शंगे और रस राच तरफ सेल्स होता है अगधे इस सब्सक्राइस यगा मतलकी तो और राच व Самरंचा पpox पहande ऐसे सब्सक्राइबार में दो लněवाइन, नुकलेस के नेटवर्क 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 ने और इस ने बात करते हैं नूप्लियर मेंबरिन काईब होना शुर्य होगा होना जाती है, और जिए नूपलियर मेंट्रीयल हो अौइल हो जाता है और यह ने हम टरोकों में लिएसरी ने हती हं तैक मेंनम्नेश्जा ले विए मेंड़े ऑफिक्स्ड होती है For example, हम इंसानों में जो सेल है उसमें 46 नबर अफ क्रोमोसम्स होती है अब बात करते हैं न्यूकलियस के हिस्सों की न्यूकलियस के बाहिर एक मेंबरेन होती है जिसे न्यूकलियर मेंबरेन बोलते हैं आम जबान में लेकिन जब साइंटेस्स ने इसको अबजर्व किया तो मालुम हुआ कि यह डबल मेंबरेन है और डबल मेंबरेन यानि इसमें दो मेंबरेन बोलते हैं वो इकटी होकर उन्होंने एक पूरी बड़ी मेंबरेन को बनाया है स्ट्रक्चर जिसने न्यूकलियus को घेर डाला गया तो इसलिए इसी वज़ए से इसको न्यूकलियर मेंबरेन के बज़ए फिर न्यूकलियर इंवेलप जो है वो कहा जाता है अब इसके अंदर जो नूकलिय प्लाजम में और बाहिर साइ्ट पलाजम भी मौजूद है दो न्यूक्लियर पोर्ज उनकी बदद से न्यूक्लियस और साइटोपलाजम के अंदर माटीरियल्स की ट्रांसपोर्ट असानी हो जाती है एक्जेंपल जो एग्स हैं वह भी आपको पता है कि रिप्रोड़क्टिव एक सेल है जो के फीमेल की बॉड़ी में बनते हैं तो उसको अगर अबसर्व करें तो इस में न्यूक्लियस में 3,000 पोर्ज जो पोर्ज यह पाई जाते हैं इसके इलावा जो अर्यथ्रोसाइट्स हैं यह ऐसे सेल्स हैं जो रेड बलड सेल्स हैं जो इकийसे कम पोर होते जैंट में रेज़़न आपको है अगर सिल को स्टेन कें अक Gra spider to a necker appearance के दूछती है। और यह नूखलीस के अंदर एक साइड पर करके पाई जाती है। नूखलीस के अंदर एक हर आकड़ो नूखलियल होते हैं। और ribosomal RNA नूखलीस के अंदर ही synthesize होता ही. और एने की तीसरी एक हिसम है, जो के बड़ींपॉर्टन्ट है, ये दो हिस्सों पर मुझ्तमिल होता है। इसका जो नुक्लियोलस का रीजिन है, वो दो हिस्सों पर मुझ्तमिल होता है। एक पेरिफरल ग्रैनियूलर एरिया है जहां पर राइबोसोम को बनाने वाले जो सब यूनिट्स हैं जो हमने पड़े थे लाजर सब यूनिट्स पाए जाते हैं जिसकी वज़ज़ से यह हिस्सा जो हो गयर शफ़ाफ नजर आता है दानेदार नजर आता है दूसरा जो हिस्स उसके बाद हम बात करते हैं क्रोमसोम की नुकलियस के अंदर क्रोमतिन माटीरियल उनकी कॉंडेंसिंग और कोईलिंग से बनता है यह तब होता है जब साल डिवाइड करता है ताकि एक्रोमतिन माटीरियल को एक्वल तादाद में एक्वल करके तो दो हिस्सों में डिवाइ तो अगर माइक्रोस्कोप के नीचे आप क्रोमोसोम को रखकर देखें तो उसमें आपको बाजू बने में नजर आएंगे जिने क्रोमोटेट्स कहते हैं और दरमयान में गोल रांडी बांडिट के साथ जो रहे होते हैं जिने सेंट्रोमियर कहते हैं क्रोमुसोम को बैद सेल के डिपियण के बाध बनते हैं। नंकोड़ की न以及 क्रोमाटिन मेटियल की शकल में नजराता हैं। और हिसाने प्रोठीन राद जो धॡेच रहा हैं। और वो नमबर जो फिक्स रहता है, बिसाल के तौर पर इनसानों में 46 क्रोमोसोम है, फ्रॉग्स में 26, चिंपैंजी में 48, फ्रूट फ्लाइ ड्रॉसॉफिल, मिलानोगेस्टर में 8 क्रोमोसोम है, इसी तरह अनियन में 16, पोटाटो में 48, गार्डन पीस जिसे हम बटर कहते हैं उसमें 14 क्रोमोसोम पाए जाते हैं, तो नमबर एक नॉर्मल बॉड़ी सेल के अंदर जाए, वो डिपलाइट शकल में होते हैं, और जो गैमिट्स बनते हैं, वो बनते हैं, तो उनमें क्रोमोसोम नमबर हाफ हो जाता है, डिपलॉइट का आदा रह जाता है, इसलिए हम यहां पर आप देख सकते हैं, कि जो बॉड़ी है, सेंट्रोमेर सेंटर में, वो काइन अटो कोर से मिलकर बनी है, और इसमें क्रोमोटिन माटीयल जाब फोल्डर कॉयल हुआ है, और इनको इसके जो दो बाजू बने हैं, उनको सिस्टर क्रोमोटिन्स के थे हैं, यहां पर और आपको नुक्लीयस की शक्ल दिखाई गई है, आप देख सते हैं नुक्लीयर की अटव हो ग्रीन के तिक्लर के डिकाए गया है, यहां बंड़ा इसमें नुक्लीयर बीनिंप्री बन्द भी ने ग्रूटिन है, और आप सब्सके बाद हमारा जूओ आज का टॉपिक है, व नूपर पंधाई, अबैक्टिरिया और उक्टिरिया और नूपर पंधाई, अफिक धαए जर सरा ला अजन में वैसे तो फ्रोकरियाइटिक और उऔके रिपेरियोटिक लेक दिखोंदे हैं लेकिन आपरम में मिन डिफेरंसिस के बारे में बात करेंगे आप सारी जो इस्सक्रेफरिप्शिंडे और इसको पॉइंट्स की शक्ल में अगर आप करने तो आपके लिए आसान होगा वने प्रोकेरियोट्स सेल में ये बाहिर सेलवल होती है ग convert that Gynatri भी छेए ज़े के वाइन सेलोप रहे हैं जसेलर फ़लए हो सेलो चाहने आप काईटंग विछ दुटीर दाए हैं ज़न का मशाल सैईर के वाइनगार बत मैं दुटीरू कि छिएव्य उसमें parent cell अपने अपको दोईसों में डिवाइड करता है और इसमें mitotic apparatus नहीं बनता क्योंकि इसमें centriol नहीं होता है जबकि animal plant cell वगरा में अगर हम देखें तो mitotic apparatus बनता है plant cell में centriol नहीं होता animal cell में centriol भी होता है और जो chromosome है वो equally डिवाइड हो जाता है और तक्सीम का वो अमल या तो mitosis होता है या फिर वो meiosis होता है mitosis में arm cells divide करते है meiosis के तुरो gamits बनते है यानि के egg और sperm उसकी बात हम बात करें important तो prokaryotic जो cells हैं उनमें cell organelles नहीं होते उनमें सिरफ ribosome पाया जाता है जबकि यूकरियोटिक cell में बहुत सारे cell organelles हैं endoplasmic reticulum, golgi body, centriol, lysosome, paroxyosome, lyoxyosome यह सारे हमने पढ़े थे और एक और important बात बता दूँ के जो prokaryotic cell है उसमें तमाम cell organelles के साथ-साथ centriol भी यह नहीं है और यहाँ पर एक और एहम बात बता दूँ कि सिरफ ribosome है जो के दोनों में पाया जाता है लेकिन जो खोरियोटिक cell में वो छोटे साथ का होता है प्रोकेरिक cell में जो ribosome होता है वो बड़े साथ का होता है prokaryotic cell Mask का ribosome है उसका size 70S यानि स्वेडबर्ग है S से मतलब है यहाँ पर स्वेडबर्ग जबके 80S जो है उसमें जो size है UK.XL में ribosome का वो 80S है तो दोनों के size में वाज़ा फरक है स्वेडबर्ग यहाँ S को स्वेडबर्ग शो करता है स्वेडबर्ग एक यूनिट का नाम है जो के ribosome के जब ultra centrifugation करते हैं और इसका size महीर करते हैं तो उसको महीर करने के लिए हमारे पास एक यूनिट है अच्छा जी इसी तरह और चोटी चोटी बड़ी सारी जो है वो differences हैं लेकिन main जो differences है वो आपको इस तरह से यहां पर लिखी हुई है और यह आपने इस तरह से explain करनी है